ओके, तो यार कैसे हो? तो आज अपन बात करने वाले एक Danish series the chestnut man के बारे में, और ये आती क्राइम और ड्रामा की कैटेगरी में। तो अगर शो की बात करें तो सच में यार शो तो बहुत कमाल का है और मुझे तो काफ़ी मज़ा आया। तो शो की स्टोरी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो बेसिकली होता ये है कि डेनमार्क के कैपिटल में एक के बाद एक कुछ लड़कियों का मर्डर होने लगता है और इन सब में एक चीज़ कॉमन होती है कि इन सब का मर्डर कनेक्टेड होता है एक चेस्टनट मैन से, जिस पर एक ऐसी लड़की का फिंगरप्रिंट होता है जिसका मर्डर एक साल पहले हो चुका होता है। तो शो की स्टोरी काफ़ी अच्छी है और एक्टिंग परफॉर्मेंस तो यार बहुत ही तगड़े हैं, और इसलिए इस वीडियो में मैं सीरीज को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। So let's start, stay with me and let me explain. तो स्टार्टिंग में हमें ऑफिसर मरियस लासन को दिखाया जाता है, जब मरियस को खबर मिलती है कि ओरम नाम के एक बंदे के कुछ जानवर उसके फार्म से गायब हो गए हैं। तो मरियस छानबीन के लिए ओरम के फार्म पहुंचता है और जब मरियस घर के अंदर जाकर घर की छानबीन करता है तो उसे ओरम की वाइफ और उसके दोनों बच्चों की बॉडी मिलती है। किसी ने उनका मर्डर कर दिया होता है। तो मरियस इमरजेंसी स्टेशन पर कॉल करता है तो उसे पता चलता है कि ओरम ने दो और बच्चों को गोद लिया था, जिसमें से टोके जिंदा होता है पर उसकी बहन एस्ट्रिड अब भी गायब होती है। तो मरियस एस्ट्रिड को ढूंढता हुआ बेसमेंट में पहुंच जाता है, जहां एस्ट्रिड डर की वजह से छिपकर बैठी हुई होती है। तो मरियस एस्ट्रिड की मदद करने की कोशिश करता है, तभी कोई पीछे से मरियस पर हमला कर देता है। जिसके बाद हमें detective Naia Thulin को दिखाते हैं। नाया अपनी बेटी ले के साथ रहती है और उसका एक बॉयफ्रेंड भी होता है जिसका नाम होता है सेबेस्टियन। नाया अपने काम की वजह से ले को ज़्यादा टाइम नहीं दे पाती, इसलिए ले को ज़्यादातर वक्त उसके ग्रैंडपा एक्सल के साथ बिताना पड़ता है। इस वजह से नाया इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट को छोड़कर साइबर क्राइम डिपार्टमेंट शिफ्ट होना चाहती थी। तो नाया अपने चीफ नीलैंडर से इस बारे में बात करने की कोशिश करती है क्योंकि उसे उसका रेफरेंस चाहिए होता है, पर नीलैंडर उसे एक केस की छानबीन करने को बोलता है और उसे एक पार्टनर देता है जिसका नाम होता है Mark Hess, जो कुछ दिनों के लिए उसके साथ रहेगा। तो नाया और मार्क क्राइम सीन पर पहुंचते हैं, जहां लॉरा किया नाम की एक लेडी का मर्डर हो गया होता है जो एक नर्स का काम करती थी और उसे बहुत बुरी तरह से मारा गया था और उसका एक हाथ भी काट दिया गया था। सिमोन बताता है कि लॉरा की मौत रात के 12 बजे के आसपास हुई है, पर बारिश की वजह से काफी सारे सबूत मिट गए हैं और उन्हें कुछ खास नहीं मिला। तभी नाया को वहाँ एक चेस्टनट मैन दिखाई देता है और वो लोग सबूत के तौर पर उसे रख लेते हैं। और जब नाया पूछताछ करती है तो उसे पता चलता है कि लॉरा के मर्डर के वक्त उसके बेटा मैग्नस घर पर ही मौजूद था, पर उसका पहले से साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट चल रहा होता है, इसलिए वो कुछ बोलने की हालत में नहीं होता। जिसके बाद नाया लॉरा के बॉयफ्रेंड हेनरिक से पूछताछ करती है तो हेनरिक बताता है कि लास्ट बार जब उसने लॉरा से बात की थी तो सब कुछ सही चल रहा था, पर नाया और माँ को उस पर शक होने लगता है क्योंकि एक दिन पहले ही लॉरा ने अपने घर के सारे लॉक चेंज कराए थे। और फिर जब नाया डॉक्टर से बात करती है तो उसे पता चलता है कि लॉरा के साथ कोई भी सेक्सुअल क्राइम नहीं हुआ है और उसके हाथ उसके मरने से पहले काट दिया गया था और उसकी मौत उसके आंख में चोट लगने की वजह से हुई है। और फिर नाया सिमोन गैन से मिलती है जो फॉरेंसिक डिपार्टमेंट का हेड होता है। तो सिमोन को चेस्टनट से कुछ फिंगरप्रिंट मिले थे, जब उसने उसकी जांच की तो वो फिंगरप्रिंट क्रिस्टीन हॉटोंग से मैच करते हैं। तो क्रिस्टीन हॉटोंग वहाँ के मिनिस्टर रोजा हॉटोंग की बेटी होती है और एक साल पहले क्रिस्टीन का किडनैप किया गया था और बाद में उसे मारकर फेंक दिया गया था, जिसके खून के इल्जाम में पुलिस ने एक बंदे को अरेस्ट किया था जिसका नाम होता है लाइनस बेकर। जिसके बाद हमें रोजा हॉटोंग को दिखाते हैं। रोजा अपनी ऑफिस पहुंचती है, जहां उसकी सेक्रेटरी लिव उसे बताती है कि कोई उसे धमकी भरे मेल भेज रहा है और चीफ सेक्रेटरी एंग्लियस इसकी जांच कर रहे हैं। तो रोजा इस बारे में एंग्लियस से बात करती है। एंग्लियस बताता है कि उसे मेल के साथ कुछ फोटोज मिले हैं जो उनकी बेटी क्रिस्टीन के इंस्टा से निकाला गया है, जिस अकाउंट को उन्होंने बंद कर दिया था, जिसके मतलब कोई पहले से उन पर नजर रखे हुए है। रोजा बोलते कि ऐसी धमकी उसे मिलती रहती है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। खैर तो नाया और मार्क रोजा के घर पहुंचते हैं, जहाँ उन्हें पता चलता है कि क्रिस्टीन हर साल अपनी फ्रेंड मटिल्डा के साथ रोड पर स्टॉल लगाकर चेस्टनट बेचा करती थी, तो किसी चेस्टनट पर उसके फिंगरप्रिंट होना कोई बड़ी बात नहीं है। इसके बाद नाया और मार्क मैग्नस से पूछताछ के लिए हॉस्पिटल पहुंचते हैं, जहां मार्क मैग्नस को कुछ फोटोज दिखाकर उससे पूछताछ करता है, जहां उन्हें पता चलता है कि साइट पर जो उसे चेस्टनट मिला है वो पहले से वहां मौजूद नहीं थे, उसे किलर ने ही वहां रखा था। खैर तो मार्क को लगता है कि क्रिस्टीन का इस केस से जरूर कोई कनेक्शन है, इसलिए उसे हॉटोंग केस के दोबारा जांच करनी होगी। पर पुलिस ने पहले से बेकर नाम के एक बंदे को इस केस में पकड़ रखा था। तो मार्क खुद क्रिस्टीन केस की छानबीन करता है तो उसे पता चलता है कि बेकर नाम के जिस बंदे को अरेस्ट किया गया था उसने क्रिस्टीन की बॉडी को एक मशाटे से काट कर उसे जमीन में गाड़ दिया था, पर उसे ये याद नहीं होता कि उसने बॉडी को कहाँ दफनाया था, क्योंकि उसे सिजोफ्रेनिया नाम की एक बीमारी होती है। तो मार्क नाया और सिमोन को बताता है कि वो क्रिस्टीन केस की स्टडी कर रहा था, तो उसे पता चला कि बेकर के घर तो जो मशाटे उन्हें मिला था उसमें क्रिस्टीन के खून के निशान थे, पर अगर किसी की हड्डियों को मसाटे से काटा जाए तो उसमें बोन डस्ट लग जाते हैं, जिसे निकालना इम्पॉसिबल होता है। पर क्रिस्टीन के केस में ऐसा कुछ भी नहीं था, जिसका मतलब ये होता है कि बेकर ने क्रिस्टीन की बॉडी को नहीं काटा था। तभी वहाँ एक ऑफिसर आती है और बताती है कि लॉरा के फ़ोन में किसी ने एक ऑडियो मैसेज भेजा है। तो जब वो लोग उस मैसेज को चेक करते हैं तो उसमें कुछ बच्चे चेस्टनट के ऊपर गाना गा रहे होते हैं, जिसके बाद वो लोग उस मैसेज के नंबर को ट्रैक कर रिक नाम के एक बंदे को पकड़ लेते हैं। तो जब वो लोग रिक की छानबीन करते हैं तो माँ को रिक के बैग से एक पार्सल मिलता है जो लॉरा के नाम से होता है। तो मार्क उस पार्सल को चेक करता है तो उसमें लॉरा के कटे हुए हाथ होते हैं। तो रिक बताता है कि किसी ने उसे मैसेज कर बोला था पार्सल उठाने के लिए। तभी नाया रिक का फोन चेक करती है तो उसमें उसकी फैमिली की फोटो होती है और नाया समझ जाती है कि किलर ने जानबूझकर रिक को पार्सल लाने बाहर भेजा था और अब उसकी वाइफ की जान खतरे में है। इसके बाद वो लोग रिक के घर पहुंचते हैं, पर तब तक किलर ने रिक की वाइफ एन को मार दिया होता है और इस बार उसने एन के दोनों हाथ काट दिए थे। और जब मार्क घर की छानबीन करता है तो उसे एक Chestnut Man मिलता है। तो सिमोन Chestnut Man की फिंगरप्रिंट की जांच करता है तो उसमें क्रिस्टीन के फिंगरप्रिंट मौजूद होते हैं। जिसके बाद नाया और मार्क एरिक से पूछताछ करते हैं तो यहाँ इन्हें पता चलता है कि एरिक का कुछ लड़कियों के साथ अफेयर चल रहा होता है और ये बात एन को पता चल गई थी और इसलिए एन उसे छोड़ना चाहती थी। और उन्हें एन के घर पर कुछ खून के धब्बे मिले थे जो एरिक की बड़ी बेटी सोफी के गिरने की वजह से लगे थे और इसलिए सोफी को नेशनल हॉस्पिटल ले जाया गया था। और ये वही हॉस्पिटल होता है जहाँ मैग्नस का इलाज चल रहा होता है। तो नाया और मार्क हॉस्पिटल जाकर डॉक्टर से बात करते हैं तो डॉक्टर बताता है कि मैग्नस का काफी वक्त से इलाज चल रहा था, पर एक कंप्लेन की वजह से लॉरा ने यहाँ आना बंद कर दिया था। किसी ने सोशल सर्विस वालों को लॉरा की झूठी कंप्लेन कर दी थी कि वो अपने बच्चे पर ध्यान नहीं देती, पर उसने कंप्लेन करने वालों को नाम नहीं बताया था। तो मार्क और नाया लॉरा की कंप्लेन की छानबीन करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि किसी अनजान इंसान ने लॉरा के खिलाफ कंप्लेन की थी और वो चाहता था कि लॉरा के बेटे को उससे अलग कर दिया जाए, पर जांच में उन्हें कुछ नहीं मिला। जिसके बाद वो दोनों लॉरा के घर जाते हैं छानबीन करने, पर नाया को अपनी बेटी लेके स्कूल एक इवेंट के लिए जाना होता है तो वो माँ को छोड़कर वहां से चली जाती है।
तभी नाया देखती है कि घर के बाहर एक गाड़ी खड़ी हुई है और नाया को उस पर शक होता है। तो नाया एबिल कार्ड को फोन कर उस गाड़ी की डिटेल निकालने के लिए बोलती है और फिर नाया वहां से चली जाती है। वहीं मार्क घर की छानबीन करता है तो उसे मैग्नस के बनाए कुछ पेंटिंग्स मिलते हैं जिसमें गैरेज के नीचे बेसमेंट टाइप का कुछ बना हुआ होता है। तो मार्क जाकर गैरेज को चेक करता है तो उसे बेसमेंट मिल जाता है। जब मार्क बेसमेंट के अंदर जाता है तो वहाँ एक रूम बना हुआ होता है जहाँ कैमरा भी लगा हुआ होता है। तभी कोई मार्क पर हमला करता है और लैपटॉप छीनकर वहाँ से भागने की कोशिश करता है। तभी नाया वहाँ आ जाती है और उसे पकड़ लेती है और वो बंदा हेनरिक होता है, पर हेनरिक किसी तरह वहाँ से भाग जाता है पर उसका लैपटॉप वहीं गिर जाता है। और जब वो लोग हेनरिक का लैपटॉप चेक करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि हेनरिक मैग्नस को सेक्सुअली अब्यूज करता था और उसका वीडियो बनाता था और ये बात लॉरा को पता चल गई थी और इसलिए उसने घर के लॉक चेंज कराए थे। खैर तो सिमोन नाया को कॉल कर बताता है कि एन के घर से सोफी और उसकी छोटी बहन दोनों के खून कई जगह पर मिले हैं और उनकी बॉडी को देखकर ऐसा लगता है जैसे उन्हें अक्सर चोट लगती है। तो मार्क और नाया जाकर रिक से पूछताछ करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि रिक अपनी बेटियों के साथ अक्सर मारपीट किया करता था और इस वजह से किसी ने उसके खिलाफ कंप्लेन किया था, पर वो कुछ साबित नहीं कर पाया। जिसके बाद नाया और मार्क लॉरा और रिक के खिलाफ किए गए कंप्लेन को चेक करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उन दोनों के कंप्लेन में जो वर्ड और लैंग्वेज यूज किया गया है वो सेम है, जिसका मतलब ये होता है कि किलर ने अपने अगले टारगेट की भी कंप्लेन की होगी। तो मार्क और नाया उन सारे कंप्लेन को चेक करते हैं जो बच्चों से मारपीट या फिर अब्यूसिव बिहेवियर के लिए किया गया था। तो उन्हें एक कंप्लेन मिलता है जो बाकी से थोड़ा अलग होता है और वो कंप्लेन होता है जैसी केवीएम के नाम से, जो अपने छह साल की बेटी ओलिविया के साथ रहती है। और कंप्लेनर ने कंप्लेन किया था कि वो हमेशा नशे में रहती है और वो अपने बच्चे पर ध्यान नहीं देती। जिसके बाद हमें जैसी को दिखाते हैं जब वो अपनी बेटी ओलिविया को उसके डांस क्लास छोड़ने आती है और फिर जैसी एक बंदे को अपने साथ चलने के लिए बोलती है क्योंकि जैसी को उससे कुछ काम होता है और उस बंदे का नाम होता है निकोलाई। जिसके बाद वो लोग बेसमेंट में जाते हैं और सेक्स करते हैं और फिर निकोलाई जैसी को थप्पड़ जड़ देता है और बोलता है कि ये सब वो आखिरी बार कर रहा है और आगे से वो उसे ब्लैकमेल करना बंद कर दे और निकोलाई वहां से चला जाता है। और जब जैसी बेसमेंट से बाहर जा रही होती है तो उसे लगता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है और जैसी डर कर भागने लगती है, पर वो किसी तरह बाहर आ जाती है जब मार्क और नाया उसका वेट कर रहे होते हैं। तो मार्क जैसी को बताता है कि अगर उसके खिलाफ किए गए कंप्लेन सही है तो उसकी जान खतरे में हो सकती है। जैसी मार्क को बताती है कि बेसमेंट में कोई उसका पीछा कर रहा था, उसने पैरों की आवाज़ सुनी थी पर उसने उसे नहीं देखा। जिसके बाद मार्क नीलैंडर को बोलता है कि ये वो लड़की हो सकती है, इसे शराब की लत है और इसकी बेटी की टीचर ने बताया है कि ये अपनी बेटी का ख्याल ढंग से नहीं रख पाती। तभी उन्हें पता चलता है कि क्रिस्टीन के केस से जुड़े होने की बात किसी ने मीडिया में लीक कर दी है। दूसरी तरफ क्रिस्टीन के फिंगरप्रिंट मिलने की वजह से स्टीन को लगने लगता है कि क्रिस्टीन अभी भी जिंदा हो सकती है और वो उसके केस की छानबीन करने लगता है, पर रोजा उसे ऐसा करने से मना करती है क्योंकि इससे गुस्सों पर गलत असर पड़ेगा। पर क्रिस्टीन वाली बात प्रेस में लीक होने के बाद एक रिपोर्टर स्टीन के घर पहुंच जाता है और उसे अपने शो में इन्वाइट करता है और स्टीन उसे इंटरव्यू दे देता है और बोलता है कि उसे लगता है कि क्रिस्टीन अभी भी जिंदा है। और फिर स्टीन रोजा को बोलता है कि अगर उसे महसूस नहीं होता कि क्रिस्टीन अभी भी जिंदा है तो वो ऐसा नहीं करता। खैर तो ले नाया से जिद करती है सेबेस्टियन को घर लाने के लिए। नाया बताती कि अब वो लोग अलग हो चुके हैं और अब वो यहाँ नहीं आएगा। तो नाया और सेबेस्टियन में झगड़ा हो गया था क्योंकि सेबेस्टियन को अपने और नाया के रिश्ते को आगे बढ़ाना होता है, पर नाया ऐसा नहीं चाहती थी।
खैर तो मार्क नाया के घर आता है, जिसके बाद मार्क और ले अपनी फैमिली के बारे में बात करते हैं। ले बताती कि उसके ग्रैंडपा उसके असली ग्रैंडपा नहीं है, वो बस उसकी मॉम की हेल्प करते हैं क्योंकि उसकी मॉम की मॉम डैड नहीं है। और ले मार्क से उसकी फैमिली के बारे में पूछती है। मार्क बताता है कि उसकी वाइफ थी पर उसके घर में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई थी, जिसमें उसकी वाइफ की मौत हो गई थी। और नाया ये सब सुन रही होती है। जिसके बाद नाया और मार्क किलर को पकड़ने का प्लान बनाते हैं और इनका प्लान सिंपल होता है। उन्होंने जैसी को एक किराए के घर में छिपा कर रखा होता है और नाया खुद जैसी की जगह उसके घर पर मौजूद होती है और बाकी लोग घर के बाहर नजर रखे होते हैं। तो सब कुछ प्लान के मुताबिक ठीक ठाक चल रहा होता है और एक बंदा हुडी पहनकर जैसी के घर आता है और डोर को पीटने लगता है और पुलिस उसे धर लेती है और वो बंदा होता है निकोलाई। निकोलाई बोलता है कि वो जैसी से मिलने आया था। जैसे उसे मैसेज कर ब्लैकमेल कर रही थी। जब मार्क मैसेज चेक करता है तो वो हिडन नंबर से आया हुआ होता है और जब तक वो लोग जैसी के पास पहुंचते हैं किलर ने जैसी को मार दिया होता है और इस बार उसने उसके दोनों हाथ और एक पैर काट दिया था और किलर ने ऑफिसर रिक्स को भी मार दिया था। खैर तो अगले दिन नाया मार्क के घर पहुंचती है। नाया बताते कि फॉरेंसिक टेस्ट से कुछ भी पता नहीं चला और उन्हें नहीं पता कि मैसेज और सेक्स वीडियोस किसने भेजा था और सबूत के तौर पर उनके पास केवल चेस्टनट है जिस पर क्रिस्टीन के फिंगरप्रिंट मौजूद है। तभी मार्क नाया को एक वीडियो दिखाता है जो तब का होता है जब क्रिस्टीन गायब हुई थी। नाया देखती है कि क्रिस्टीन के बैग के पास एक Chestnut Man पड़ा हुआ होता है। नाया बोलते है कि उसे रोजा से बात करने के लिए नीलैंडर को मनाना होगा। जिसके बाद नाया और मार्क ऑफिस पहुंचते हैं जहां जेंसन मार्क पर हमला कर देता है क्योंकि उसे लगता है कि उसकी घटिया प्लान की वजह से रिक्स की मौत हुई है। पर नीलैंडर उसे बोलता है कि ये सब उसका आइडिया था। जिसके बाद नीलैंडर नाया और मार्क को Rosa Hartung से पूछताछ करने के लिए बोलता है और फिर मार्क और नाया रोजा से पूछताछ करने के लिए पहुंचते हैं। रोजा बताती है कि उसने बहुत से पेरेंट्स को उनके बच्चों से अलग किया है तो शायद उनमें से कोई उससे बदला लेना चाहता है। मार्क बोलता है कि किलर कोई ऐसा है जो उसे जानता है और वो उस तक एक मैसेज पहुंचाना चाहता है, पर रोजा को कुछ भी याद नहीं आता। खैर तो मार्क और नाया को लगता है कि क्रिस्टीन के किडनैपर का रोजा के साथ कोई ना कोई कनेक्शन जरूर है, तो वो लोग क्रिस्टीन के केस के वीडियो फुटेज दोबारा चेक करते हैं। तभी नाया एक फुटेज में क्राइम सीन पर बेकर को खड़ा हुआ देखती है और फिर जब सिमोन उस वीडियो के टाइम को चेक करता है तो वो वही टाइम होता है जब बेकर ने कहा था कि वो उस वक्त क्रिस्टीन की बॉडी को ठिकाने लगा रहा था। सिमोन बताते कि बेकर ने डेड बॉडी देखने के लिए पुलिस रिकॉर्ड हैक किया था, तो अब इन्हें ये पता करना होता है कि बेकर ने ऐसा क्यों किया। दूसरी तरफ रोजा और लीव सारे पुराने केस की छानबीन करते हैं जिसमें बच्चों को उनके पेरेंट्स से अलग किया गया था। तभी ली को याद आता है कि दो साल पहले एक केस हुआ था जिसमें एक नर्स उनके खिलाफ प्रेस के पास चली गई थी और उसने काफी बवाल मचाया था और उस नर्स का नाम होता है बेनेडिक्ट स्कैंस। दूसरी तरफ नाया और मार्क जेल पहुंचते हैं बेकर से मिलने और वो लोग जानना चाहते थे कि बेकर ने खून का इल्जाम अपने सर पर क्यों लिया और उसने पुलिस रिकॉर्ड क्यों हैक किया। पर बेकर को केवल वही याद होता है जो डिटेक्टिव ने उसे बताया था और वो बस इधर उधर की बातें करने लगता है, जिससे मार्क का पाला चढ़ जाता है और वो बेकर पर हमला कर देता है, पर गार्ड आकर उसे रोक लेते हैं और फिर मार्क नाया को अपनी हरकत के लिए सॉरी बोलता है। तभी नाया को सिमोन का कॉल आता है। सिमोन बताता है कि रोजा के सेक्रेटरी ने उन्हें कॉल किया था, उन्हें किसी पर शक है। तो नाया और मार्क स्कैन के घर पहुंचते हैं जब जेंसन बताता है कि स्कैन को पोस्टनेटल डिप्रेशन था, इसलिए सरकार ने उसे उसके बच्चे से अलग कर दिया था। कुछ हफ्ते बाद लंग इन्फेक्शन की वजह से उसके बच्चे की मौत हो गई थी और स्कैन को जेल भेज दिया गया था और वो पिछले साल ही वहां से छूटी है और अब वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ रहती है। पर जो कुछ उसके साथ हुआ वो अब तक उसे भूली नहीं है और उन्हें लगता है कि स्कैन और उसके बॉयफ्रेंड मिले हुए हैं। वहीं रोजा को पता चलता है कि स्कैन का बॉयफ्रेंड कोई और नहीं बल्कि उसका ड्राइवर जैकब है। तो रोजा स्टीन को कॉल करती है, जहां उसे पता चलता है कि गुस्सा जैकब के साथ टेनिस प्रैक्टिस के लिए गया हुआ है। तो रोजा स्टीन को बताती है कि पुलिस को पता चला है कि वो जैकब ही नर्स का बॉयफ्रेंड है। इसके बाद स्टीन गुस्सा को ढूंढने जाता है पर गुस्सा नहीं मिलता। खैर तो अगले दिन नाया ले को एक्सल के साथ उसके स्कूल छोड़ने जाती है, पर ले नाया से नाराज होती है क्योंकि वो उसके स्कूल पेरेंट मीटिंग में नहीं आई थी। तो ले बोलते कि उसे ग्रैंडपा के साथ रहना है। नाया बोलते कि वो लोग इस बारे में बाद में बात करेंगे, पर एक्सल को ये आइडिया अच्छा लगता है और नाया मान जाती है। खैर तो नीलैंडर को मार्क के बेकर पर हमले वाली बात पता चल जाती है, पर नाया नीलैंडर को बोलती कि बेकर से बात करने का आइडिया उसका था। नीलैंडर नाया को बताता है कि मार्क के पिछले बॉस ने बताया था कि मार्क को काफी वक्त से साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है। उसने अपने बीवी और तीन महीने के बच्चों को एक फायर एक्सीडेंट में खोया था। जिसके बाद नीलैंडर उन दोनों को अलग अलग भेजता है। वो मार्क को जैकब की इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए बोलता है और नाया को स्कैन के घर जाकर छानबीन करने के लिए बोलता है। वहीं जैकब और स्कैन गुस्सों को जंगल में लेकर आते हैं क्योंकि पुलिस ने रास्ता ब्लॉक कर रखा होता है। तो जैकब स्कैन को बोलता है कि उन्हें गुस्सा को किडनैप नहीं करना चाहिए था और उसे छोड़ देना चाहिए, पर स्कैन चाकू लेकर गुस्सों को मारने जाती है, पर जैकब उसे रोक लेता है और वो लोग आपस में लड़ने लगते हैं। तभी जैकब वहाँ एक गाड़ी को आते हुए देखता है। खैर तो मार्क लीव से जैकब के बारे में पूछताछ करता है, जहाँ उसे पता चलता है कि जैकब चौदह की रात को रोजा को लेकर एक इवेंट में गया हुआ था जब जेसी का खून हुआ था। तो लीव बताते कि जैकब से ज्यादातर फ्रेडरिक और रोजा ही बात करते हैं। तो मार्क इस बारे में फ्रेडरिक से बात करता है। फ्रेडरिक बताता है कि रोजा को उस दिन एक इवेंट में जाना था पर वो कैंसिल हो गया था, पर उसे नहीं पता कि जैकब उस दिन ड्यूटी में था या नहीं। इसके बाद मार्क नाया को बताता है कि सिमोन ने जैकब की गाड़ी का लोकेशन ढूंढ लिया है और उसने जैकब का रिकॉर्ड चेक किया, उसमें कुछ गड़बड़ है, शायद वो उस दिन ड्यूटी में था। और फिर मार्क क्राइम स्पॉट पर पहुंचता है जहाँ चैचमैन ने जैकब और स्कैन दोनों को मार दिया था, पर गुस्सा जिंदा होता है। पर पुलिस को लगता है कि स्कैन ने पहले अपने बॉयफ्रेंड को मारा और फिर खुद को मार लिया। दूसरी तरफ नाया स्कैन के घर की छानबीन करती है तो उसे फ्रीजर से एक बैग मिलता है। जब वो उस बैग को चेक करती है तो उसमें विक्टिम के कटे हुए हाथ पैर होते हैं। तो विक्टिम की बॉडी पार्ट मिलने के बाद नीलैंडर मार्क को जैकब के स्कैन की इन्वेस्टिगेशन रोकने के लिए बोल देता है। तो मार्क नीलैंडर को समझाने की कोशिश करता है कि जैकब ने यह खून नहीं किया है और जो सबूत उन्हें फैक्ट्री से मिला है उसे किसी ने वहां प्लांट किया है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो वो सबूत उन्हें पहले ही मिल जाता और उन्हें बेकर से पूछताछ करनी चाहिए, पर किसी को भी मार्क की बात पर यकीन नहीं होता। खैर तो अगले दिन नाया का ऑफिस में लास्ट डे होता है और वो अपना सामान पैक करती है, पर नीलैंडर नाया को प्रेस कॉन्फ्रेंस तक रुकने के लिए बोलता है। वो लोग खूनी के लिए स्कैन और जैकब का नाम बताने वाले थे, पर नाया मना कर देती है। इसके बाद एक ऑफिसर नाया को बताती है कि बेकर को जिन केसेस में इंटरेस्ट था उन केसेस की फोटोज उन्होंने मार्क और उसे मेल किया है। जिसके बाद नाया मार्क को कॉल करती है और बताती है कि उन्हें हैंड्रिक मिल गया है।
मार्क बताता है कि वो बुदापेस्ट जा रहा है, उसे वहाँ एक नया केस मिला है। जिसके बाद मार्क एयरपोर्ट पहुंचता है जहां वो अपना कंप्यूटर चेक करता है और जब वो अपना मेल चेक करता है तो उसे 1987 का एक केस मिलता है जहां एक पुलिस ऑफिसर मरियस लासन समेत तीन लोगों का मर्डर हो गया था और ये वही केस होता है जो हमें स्टार्टिंग में दिखाया गया था। और जब मार्क उन फोटोज को चेक करता है तो उसे उसमें चेस्टनट भी दिखाई देता है। तो मार्क उस केस के बारे में पता करता है तो उसे पता चलता है कि उस केस के जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर थे उनका नाम है जॉन ब्लिंक। दूसरी तरफ नाया ले के स्कूल एक इवेंट के लिए पहुंचती है जहां ले और उसकी फ्रेंड चेस्टनट के बारे में बताते हैं। तो यहाँ नाया को पता चलता है कि चेस्टनट दो टाइप के होते हैं और उनके भी बहुत सब स्पीसीज होते हैं और वो सब अलग अलग दिखाई देते हैं। तो नाया सिमोन के पास जाती है और उसे बाकी केस में जो चेस्टनट मिले हैं उसे हॉटंग फैमिली के घर के गार्डन के चेस्टनट से मैच करने के लिए बोलती है। जब सिमोन उन्हें मैच करता है तो वो मैच नहीं होते। इसका मतलब ये होता है कि वो चेस्टनट नहीं होते जिसे क्रिस्टीन बेचा करती थी, फिर भी उसके फिंगरप्रिंट चेस्टनट पर मौजूद होते हैं, जिसका मतलब क्रिस्टीन अभी भी जिंदा हो सकती है। वहीं मार्क जॉन से मिलने पहुंचता है और उसे 87 के केस के बारे में पूछता है। जॉन बताते कि उन्हें ओरम के घर उसकी बीवी और दो बच्चों की बॉडी मिली थी और मरियस की लाश उन्हें बेसमेंट में मिली थी। पहले तो उन्हें लगा ये सब ओरम का काम है, पर बाद में उन्हें ओरम की बॉडी घर के पीछे एक गड्ढे में मिली थी। उसने खुद को गोली मार लिया था और वहाँ दो लोग और भी मौजूद थे जिन्हें ओरम और उसकी वाइफ ने गोद लिया था और उनका नाम था टोके और एस्ट्रीड। और उन्हें वहाँ कुछ वीडियो टेप भी मिले थे जिससे ये पता चलता है कि ओरम और उसकी वाइफ मिलकर उन दोनों का सेक्सुअल अब्यूज करते थे और टोक्यो को एक रूम में बंद कर उसे चेस्टनट बनाने के लिए बोलते थे और पूरा रूम उससे भरा पड़ा था। मार्क बोलता है कि उसे लगता है कि ओरम ने अपनी फैमिली को नहीं मारा था बल्कि टोके ने मारा था। दूसरी तरफ रोजा क्रिस्टीन के रूम को खाली करती है, तभी उसे लगता है कि घर पर कोई है। जब रोजा चेक करती है तो फ्लोर पर Chestnut Man पड़ा हुआ होता है और रोजा को कुछ याद आता है और रोजा लिव के पास जाती है और उन केस को देखती है जिसमें उसने पेरेंट को बच्चों से अलग किया था। तो रोजा लिव को 85 के केस देखने के लिए बोलती है जो रोजा का ही केस होता है। तो पीटरसन फैमिली ने बचपन में रोजा को अडॉप्ट किया था और उसके डैड का नाम था पॉल और माँ का नाम था क्रिस्टीना। बाद में उसके मॉम डैड ने दो और बच्चों को अडॉप्ट किया था जिनका नाम था टोके और एस्ट्रिड, पर दो महीने में उसकी फैमिली ने उन दोनों को छोड़ दिया था सेक्सुअल अब्यूज के चलते। इसके बाद रोजा को टोके का मैसेज आता है जिसमें लिखा होता है कि अगर उसे उसकी बेटी के बारे में जानना है तो उसे आकर मिले। वहीं मार्क टोके और एस्ट्रिड के बारे में छानबीन करता है तो उसे पता चलता है कि उन दोनों को पीटरसन फैमिली ने गोद लिया था और उनकी एक और अडॉप्टेड बेटी भी थी रोजा पीटरसन। तो बेसिकली यहाँ होता यह है कि पॉल और क्रिस्टीना पीटरसन ने रोजा को गोद लिया था और बाद में उन्होंने दो और तीन बच्चों को गोद लिया था जिनका नाम था टोके बेरिंग और एस्ट्रिड बेरिंग। पर बाद में रोजा अपनी मॉम को झूठ बोल देती है कि टोके उसके साथ सेक्सुअली अब्यूज करता है। जिसके बाद उन्हें वहां से चेस्टनट फॉर्म में लाया जाता है ओरम की फैमिली के पास, जहां ओरम और उसकी वाइफ मिलकर टोके और एस्ट्रिड का सेक्सुअल अब्यूज करते थे, इसलिए टोके ओरम और उसके फैमिली को मार देता है। खैर तो जॉन और मार्क जॉन की बहन जुआना से मिलने उसके घर पहुंचते हैं क्योंकि उसकी बेटी एस्ट्रिड और टोके की क्लास में पढ़ती थी, जहां माँ को एक फोटो मिलता है और उसे पता चलता है कि टोके कोई और नहीं बल्कि सिमोन गेंस है। तो मार्क नीलैंडर को कॉल कर सिमोन को पकड़ने के लिए बोलता है, पर जब तक वो लोग उसे पकड़ने पहुंचते सिमोन गायब हो चुका था। जिसके बाद वो लोग सिमोन के घर जाते हैं पर वहां भी उन्हें कुछ नहीं मिलता।
बस उन्हें एक सीसीटीवी फुटेज मिलता है जिसमें सिमोन एक घर पर नजर रखे हुए होता है। मार्क नीलैंडर से नाया के बारे में पूछता है। नीलैंडर बताते हैं कि नाया और सिमोन फोरेंसिक से साथ निकले हैं और नाया का फोन उन्हें डस्टबिन में मिला है। खैर तो सिमोन और नाया जा रहे होते हैं, तभी उसे रास्ते में एक चेस्टनट का पेड़ नजर आता है। जब नाया उस चेस्टनट को चेक करती है तो वही चेस्टनट होता है जो उन्हें क्राइम सीन पर मिला था। तभी नाया को वहाँ एक चेस्टनट फॉर्म नजर आता है। तो नाया और सिमोन ओरम के फॉर्म पहुंचते हैं, जहाँ वो लोग घर के अंदर जाते हैं और घर की छानबीन करते हैं, जहाँ सिमोन ने सारा सेटअप बना रखा था और नाया सिमोन को पुलिस को कॉल करने के लिए बोलती है। सिमोन बोलता है कि वो किसी का वेट कर रहा है और उन्हें किसी और को बुलाने की जरूरत नहीं है। तो नाया सिमोन के ऊपर गन पॉइंट करती है, पर सिमोन नाया को बेहोश कर देता है। दूसरी तरफ मार्क उन फोटोज को चेक करता है जो नीलैंडर को सिमोन के घर से मिला था। जब मार्क उन फोटोज को चेक करता है तो उसमें एस्ट्रिड के एक फोटोज होते हैं जिसमें एस्ट्रिड एक चेस्टनट के पेड़ के नीचे खड़ी हुई होती है और उसे चेस्टनट फॉर्म घर की फोटो भी मिल जाती है। वहीं रोजा भी चेस्टनट फॉर्म पहुंचती है, जिसके बाद सिमोन उसे अंदर लेकर जाता है। रोजा बोलते कि उसने तब झूठ बोला था, पर उसे नहीं पता था कि वो क्या कर रही है, वो एक बच्ची थी। सिमोन बोलता है कि उसे अच्छे से पता था कि वो क्या कर रही है। जिसके बाद सिमोन रोजा को नाया से मिलाता है, उसने उसे बांध रखा था। सिमोन बोलता है कि उसने बच्चों को बचाया है और अब उनकी जिंदगी अच्छी है। और सिमोन रोजा के हाथ में स्क्रू ड्राइवर घुसा देता है और फिर सिमोन रोजा को बांध देता है और नाया को बाथरूम में लॉक कर देता है। इसके बाद सिमोन रोजा के हाथ काटने वाला होता है, पर तभी वहाँ मार्क आ जाता है और जब मार्क अंदर आता है तो सिमोन उस पर हमला करता है। इसके बाद सिमोन सब पर फ्यूल डालता है और रूम को बाहर से लॉक कर देता है। वहीं नाया किसी तरह वहां से भागने में कामयाब हो जाती है, पर सिमोन उसे पकड़ लेता है। वहीं मार्क रोजा को छुड़ाता है। तभी मार्क कैमरे में देखता है कि सिमोन नाया को घसीटता हुआ कहीं ले जा रहा है। मार्क डोर खोलने की कोशिश करता है पर वो लॉक होता है और सिमोन आकर घर को बाहर से आग लगा देता है, पर मार्क और रोजा किसी तरह वहां से भागने में कामयाब हो जाते हैं। जिसके बाद सिमोन नाया को लेकर जा रहा होता है, तभी मार्क उसके सामने आ जाता है और उसे सरेंडर करने के लिए बोलता है, पर सिमोन मार्क के ऊपर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश करता है, पर एंड मोमेंट पर नाया उस पर हमला कर देती है और उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है। जिसके बाद मार्क नाया को गाड़ी से बाहर निकाल देता है, पर सिमोन की मौत हो जाती है। तभी सिमोन के फोन पर एस्ट्रिड का कॉल आता है, पर पुलिस की सायरन की आवाज सुनकर वो फोन कट कर देती है। इसके बाद वो लोग नीलैंडर के पास पहुंचते हैं। नीलैंडर बताता है कि साइमन को जो कॉल आया था उन्होंने उसकी लोकेशन ट्रैक कर ली है। इसके बाद पुलिस एस्ट्रिड के घर जाती है और उसे अरेस्ट कर लेती है और फिर वो लोग घर के अंदर जाते हैं और घर की छानबीन करते हैं। वहीं रोजा और क्रिस्टीन अपनी बेटी का वेट कर रहे होते हैं। तभी मार्क और नाया क्रिस्टीन को लेकर बाहर आते हैं और वो जिंदा होती है और एक हैप्पी फैमिली एंडिंग। खैर तो अगले दिन मार्क बुदापेस्ट जा रहा होता है और नाया मार्क को लेकर बनाए हुए एक फैमिली ट्री देती है और बोलती है कि वो लोग फिर मिलेंगे। वहीं बेकर को छोड़ दिया जाता है और सीरीज यहाँ से खत्म हो जाती है। खैर तो सीजन वन यहाँ से खत्म हो जाता है और इसकी स्टोरी भी कंप्लीट हो चुकी है। तो मुझे नहीं लगता कि इसका सीजन टू आएगा, फिर भी अगर आता है तो देखना इंटरेस्टिंग होगा। तो इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी के साथ वीडियो को यहीं रैप अप करते हैं। सी you next video, तब तक के लिए गुड बाय।